करते हैं। तो हमने लास्ट लेक्चर में बेटा जी क्या किया था? लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने वीएससीपीआर थ्योरी जो है, Kamaldeep ji hello Saksham VSEPR theory हमने स्टार्ट की, ठीक है? और मैंने कहा था कि अगले लेक्चर में हम वीएससीपीआर थ्योरी को समझेंगे। तो चलिए बात को स्टार्ट करते हैं, वीएससीपीआर थ्योरी को समझते हैं बढ़िया से। चलो देखें आप बोर्ड पे, हम सबसे पहले एक रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं, that is A B L A B L, ठीक है। ये ए बी एल क्या है, इसको हम एम नंबर लिख लेते हैं, इसको हम एम नंबर लिख लेते हैं। सुन लीजिए, ए क्या है इसमें, ए जो है सेंट्रल एटम है जिसके चारों तरफ जो है बाकी एटम्स लगे होते हैं, समझ आ जाएगी आपको। बी क्या है, बी सराउंडिंग एटम्स है, ये सेंट्रल एटम, ये surrounding atoms. L is lone pair and M is number of surrounding atoms and N is number of lone pairs. सही है बात। सो ये जनरल रिप्रेजेंटेशन है हमारी, ठीक है, कि भाई ऐसे हम जो है मॉलिक्यूल्स के फार्मूले जो है रिप्रेजेंट करते हैं। चलिए अपनी बात को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। अच्छा, इसके साथ में हमने एक और टर्म समझनी है बेटा जी, that is steric number. Steric number क्या है? It is, it is the sum of, मतलब number of lone pairs plus number of bond pairs, ठीक है। मतलब एक तरह से ये जो है एम प्लस एन हो गया, ठीक है, ओके। अब सुनिए, वीएससीपीआर खत्म नहीं हुई नकुल जी, अब हम वीएससीपीआर को अप्लाई करना सीख रहे हैं, ठीक है। अब वीएससीपीआर का यूज आएगा, ठीक है। चलिए पहला फार्मूला देखते हैं, आपको बात समझ में आ जाएगी। सो सबसे पहला फार्मूला है जी A B two. A B two मतलब इसमें लोन पेयर एक भी नहीं है, जब लोन पेयर है ही नहीं तो हमने लोन पेयर एल लिखा ही नहीं। ए बी टू पहला फार्मूला। अब सुने, ए बी टू में देखो ए के अराउंड दो बी लगे हुए हैं, ठीक है, और जो ए है देखो ए के अराउंड बी दो लगे हुए हैं। मैं अलग-अलग डायग्राम एक बार बना के आपको बता रहा हूं। देखो ए के अराउंड बी कई तरीके से लग सकते हैं, ऐसे लग सकता है बी, ठीक है, ए के अराउंड बी ऐसे भी लग सकता है, ए के अराउंड बी ऐसे भी लग सकता है। मतलब ये एंगल जो है, ये एंगल 90 डिग्रीज है, ये एंगल हम 45 डिग्रीज मान लेते हैं, ये एंगल जो है 180 डिग्री है। सुनते जाइए, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं। ओके, अभी समवन is saying कि अभी उसने ज्वाइन किया है, बेटा आपको अभी बात समझ में आ जाएगी। ऊपर देख लो, हमने एक फार्मूला लिखा हुआ है, ठीक है, कि हम रिप्रेजेंट ऐसे करोगे, ए सेंट्रल एटम है, बी सराउंडिंग एटम है, एल लोन पेयर्स हैं एंड एम एंड एन उनके नंबर हैं। Steric number, number of lone pairs plus number of bond pairs, ठीक है ना। अच्छा, ये मैंने पहला मॉलिक्यूल स्टार्ट किया वीएससीपीआर थ्योरी की एप्लीकेशन में। मैंने कहा ए बी टू नाम का कोई मॉलिक्यूल है और यहाँ पे मैं सवाल पूछ रहा हूं कि ये है, ये है, ये तीन स्ट्रक्चर्स हैं। सुनते जाइएगा, अब आपके पास सवाल आ रहा है, सुनते जाइएगा। सो, इसमें भी दो इलेक्ट्रॉन हैं, इस बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन है, हर बॉन्ड दो इलेक्ट्रॉन से बनता है, इसमें भी दो हैं, इसमें भी दो हैं, इसमें भी दो हैं, इसमें भी दो हैं, हर एक बॉन्ड में दो दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। बेटा जी मेरा सवाल ये है कि चलो इसको हम ए स्ट्रक्चर मान लेते हैं, इसको हम बी स्ट्रक्चर मान लेते हैं, इसको हम सी स्ट्रक्चर मान लेते हैं। अब मुझे आप जवाब दीजिए कि जैसे वीएससीपीआर थ्योरी ये कहती है कि भैया जो इलेक्ट्रॉन पेयर्स हैं, जैसे यहाँ पे दो हैं, एक ये इलेक्ट्रॉन पेयर और एक इलेक्ट्रॉन पेयर, इसमें भी दो हैं, इसमें भी दो हैं, है ना। सो इलेक्ट्रॉन पेयर्स अपने आप को ऐसे अलाइन करते हैं, उस एंगल पे रखते हैं जिसमें कि उनके बीच में रिपल्शन मिनिमम।
ठीक है? रिपल्शन क्यों होगी? क्योंकि ये लोन पेयर, ये जो बॉन्ड पेयर है, इसमें जो दो इलेक्ट्रॉन है वो भी नेगेटिवली चार्ज है और इस बॉन्ड के भी इलेक्ट्रॉन पेयर नेगेटिवली चार्ज है। सो इनमें रिपल्शन जो है होनी है। आप मुझे ए, बी और सी में से ये बता सकते हो कि रिपल्शन सबसे कम किसमें होगी? जो बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन पेयर है, बिल्कुल संचित सक्षम एकदम सही, मालविका नकुल बिल्कुल सही, अक्षित कुलमीत एकदम सही, कुलमीत गलत, आर्यन सही, सौम्या सही, मयवेश सही, हरियाक सही, विनिकता सही, मानवजोत गलत। सो सही जवाब है ये। क्यों? आयुष्मान बिल्कुल सही। सुनो, ये इसलिए है क्योंकि इस टाइम पे हमारे जो बॉन्ड पेयर्स के इलेक्ट्रॉन हैं, ठीक है, वो जो है सबसे ज्यादा डिस्टेंस पे, उनके बीच में रिपल्शन मिनिमम होगी। सही बात है। जब ये बॉन्ड एक, भाई आप ये मान लो ये बॉन्ड, ये रॉड नेगेटिव चार्ज है, ये रॉड भी नेगेटिव चार्ज है, तो रिपल्शन मिनिमम कब होगी? जब वो 180 पे होंगी। सही बात है, देखो सही बात है, ठीक है। सो ये दोनों जो है ये गलत स्ट्रक्चर्स हैं। जो रिपल्शन का ऑर्डर होगा, रिपल्शन सबसे ज्यादा किसमें होगी? बी में होगी, उसके बाद ए में होगी, और सबसे कम किसमें होगी? सी में होगी। तो इसलिए हमारा सी ऑर्डर है, सही बात है, इसलिए सी हमारा आंसर है। तो ए बी टू की तरह के स्ट्रक्चर के जितने भी मॉलिक्यूल्स होंगे उनकी स्ट्रक्चर जो है ये होगी, ठीक है। सो इनमें आप सुन लो, इसमें बॉन्ड पेयर्स कितने हैं? बॉन्ड पेयर जो है दो हैं, लोन पेयर कितने हैं? जीरो है। सो स्टेरिक नंबर कितना है? Zero plus two is equal to two. Steric number is two. सुनते जाइए, स्टेरिक नंबर is two, ठीक है। सो इसके जो एग्जाम्पल्स होंगे, सुनते जाइए, इसके जो एग्जाम्पल होंगे जैसे B E C L two, B E H two, इस स्ट्रक्चर वाले जो एग्जाम्पल हैं, H G C L two C O two, H G C L two C O two. बेटा जी क्या मेरी बात समझ में आई? क्या आपको, क्या आपको ये बात समझ में आई कि इस टाइम पर यहाँ पर वीएससीपीआर थ्योरी अप्लाई हो रही है, जिसमें हमने कहा था कि जब भी जो है सेंट्रल एटम के अराउंड जो बॉन्ड पेयर्स हैं वो अपने आप को ऐसे अलाइन करते हैं कि उनके बीच में रिपल्शन मिनिमम हो, तो मिनिमम रिपल्शन किसमें आई? सी वाले में आई। सो इसलिए जो हमारा मॉलिक्यूल है उसकी जो शेप रहती है, यहाँ पर मैं बता दूँ इसकी जो शेप रहेगी अब क्योंकि ये ही सही है तो शेप इसकी हम बोलेंगे लीनियर शेप रहेगी।
Shape will be linear. क्या आप मेरी बात समझ रहे हैं? इसकी जो शेप रहेगी that will be linear shape. सही है बात? Is that right? चलिए बहुत बढ़िया, नाइस। तो ये हो गई। देखो अब वीएससीपीआर थ्योरी आएगी लाइमलाइट में। आप नोट कर लिया सबने? चलो आयुष्मान नोट कर जल्दी। चलिए अब नेक्स्ट is, अगला है ए बी थ्री। अभी लोन पेयर नहीं ले रहे अभी हम, नहीं एच टू ओ नहीं, एच टू ओ नहीं, अभी एच टू ओ आएगा, देखना थोड़ी देर में एच टू ओ भी आएगा। A B three, A B three में सबसे पहले आप देखो ए बी थ्री में बॉन्ड पेयर कितने हैं? तीन। लोन पेयर कितने हैं? जीरो। स्टेरिक नंबर कितना हुआ? जीरो प्लस थ्री, तीन हो गया। अब ए के अराउंड तीन बी अपने को लगाने हैं, सबकी समझ सबको पता है कैसे लगने हैं। बी, बी एंड बी, और ए और बी के बीच में एंगल कितना होगा? 120 डिग्री का होगा। सही बात है। देखो ये ही सबसे राइट स्ट्रक्चर है। ए के अराउंड अगर तीन बी ने लगना है तो रिपल्शन को मिनिमाइज, इन बॉन्ड्स में मौजूद इलेक्ट्रॉन्स की रिपल्शन को मिनिमाइज करने के लिए हमारा मॉलिक्यूल इस फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। बोलो सही बात है। ये फॉर्म मतलब ये जै-, जैसे देखो ये तीनों मार्कर हैं, ये तीन मार्कर हैं मेरे पास, आप देखें तो ये तीन मार्कर ऐसे हैं, ये देखिए दिख रहा है सबको, 120 डिग्री के एंगल, सब में रिपल्शन सेम। देखो मानव जोत, रिपल्शन सेम हो ना हो, मिनिमम होनी चाहिए। तो इन सभी में तो सेम भी है और मिनिमम भी, मिनिमम भी है। आप देख रहे हैं इस स्ट्रक्चर को, ये स्ट्रक्चर सब देख पा रहे हैं, ट्राइगोनल प्लेनर। इस स्ट्रक्चर को बोलते हैं ट्राइगोनल प्लेनर। सभी एक ही प्लेन में है, आप देखो ऐसे एक ही प्लेन में है सारे, बिल्कुल एक प्लेन में है। ठीक है, सबको समझ में आ गई। इससे बढ़िया कोई अरेंजमेंट लगती है किसी को? इससे बढ़िया लगती है?
सब में इक्वल है, सब में इक्वल है, सब 120 120 120 सम हो गया ना 360 फिर, ठीक है। सो ऐसी इसकी ज्योमेट्री कहो या शेप कहो, इसकी ज्योमेट्री एंड शेप जो है वो होगी ट्राइगोनल प्लेनर। समझ आ रही है मेरी बात? ट्राइगोनल प्लेनर, इसको हम शॉर्ट में टीपीपी लिख देंगे, ठीक है। सो बॉन्ड एंगल कितने का होगा? बॉन्ड एंगल होगा जी 120 डिग्री का, ठीक है। इसके एग्जाम्पल देखो, example BF3, BCl3, AlCl3, ठीक है। ये है कॉमन एग्जाम्पल, ठीक है। कार्बोनेट भी है, CO3 to negative. Examples पे अभी आप ज्यादा चिंता मत कीजिए, एग्जाम्पल्स मैं लिखवा रहा हूं धीरे, जैसे हम डिटेल में बात करेंगे और आगे आपको ये सब समझ में आ जाएंगे। अभी आप इस स्ट्रक्चर पे ध्यान दीजिए कि क्या आपको वीएससीपीआर थ्योरी का यूज इसमें दिख रहा है, कि क्या आपको आप सेटिस्फाइड हो इस बात से कि इनमें सब 90 डिग्री के हो। मानवजोत 90 डिग्री वाले में मानवजोत कह रहा है कि सर सब अगर ऐसे हो जाएं, सुन लो, मानवजोत कह रहा है कि ए के अराउंड ऐसे A B and B and फिर एक को हम आउट ऑफ the plane दिखाने के लिए उसको ऐसे दिखा देते हैं बी, तो सबके बीच में मतलब 90 डिग्री का एंगल है। मानवजोत नहीं चलेगा क्योंकि 90 डिग्री वाले में रिपल्शन ज्यादा होगी 120 के कंपैरिजन में, क्योंकि इतना तो तुम भी जानते हो कि जितना ज्यादा एंगल होगा उतनी कम रिपल्शन होगी, जितना ज्यादा एंगल होगा उतनी कम रिपल्शन होगी, ठीक है। सो जब ये 120 का मिल रहा है तो हम 90 वाला क्यों कंसीडर करेंगे? तो this is wrong. सही बात है मानवजोत, समझ आ गई बात? आगे बढ़ते हैं, अब अगला एग्जाम्पल लेते हैं। सो, अगला एग्जाम्पल बेटा जी हम ले रहे हैं यहां पे A B two L. A B two L का एग्जाम्पल ले लेते हैं। अब ये ए बी टू एल मतलब बॉन्ड पेयर्स दो, लोन पेयर्स एक। तो इसकी जो शेप होगी ये होगी। मतलब अभी भी तीनों इलेक्ट्रॉन पेयर्स, आप समझिए, अभी भी तीनों इलेक्ट्रॉन पेयर ट्राइगोनल प्लेनर ही ज्योमेट्री बना रहे हैं। सुनते जाइएगा। सो इसका जो स्टेरिक नंबर होगा that will be one plus two that is three. लेकिन एक बात का ध्यान रखिए, इसकी जो ज्योमेट्री है, इसकी जो ज्योमेट्री होगी उसको तो हम कहेंगे ट्राइगोनल प्लेनर, ठीक है, वो तो ट्राइगोनल प्लेनर है, लेकिन इसकी जो शेप है उसको हम कहेंगे बेंट या वी शेप। सुनते जाइए, पहले मेरी एक बात सुनिए, ज्योमेट्री और शेप का अंतर समझिए। ज्योमेट्री में क्या होता है, ज्योमेट्री में सारे इलेक्ट्रॉन पेयर्स इंक्लूडेड होते हैं, मतलब चाहे बॉन्ड पेयर हो चाहे लोन पेयर हो, देखो एक दूसरे के ऐसे हैं, है ना, ट्राइगोनल प्लेनर ही है, समझ रहे हैं भाई, अरेंजमेंट तो ट्राइगोनल प्लेनर है ना, लोन पेयर इधर है, एक बॉन्ड इधर, एक बॉन्ड इधर, समझ रहे हैं। लेकिन शेप में सिर्फ आप बॉन्ड देखोगे तो बॉन्ड देखोगे तो ये ऐसे बेंट है, उल्टा करोगे तो वी शेप आ गई, आ गई ना। अगर हम लोन पेयर को ना कंसिडर करें तो आपको कैसा दिख रहा है, बेंट दिख रहा है ना, लीनियर तो नहीं है ए बी टू, जैसा हमने पहले एग्जांपल लिया था, लीनियर तो नहीं है, बेंट है ना। So this is bent shape. Are you getting my point बेटा जी? इतना सन्नाटा क्यों है भाई? ठीक है, लड़कियाँ बोली, विनिकता, संचित, मालविका, मानवजोत, ठीक है, मोदक, मोदक तू तो आ जाया था, मोदक समझ में आ रहा है? बढ़िया बढ़िया। इशफाक अहमद समझ, इशफाक भी लेट आया है, इशफाक समझ में आ रहा है? अच्छा सुनो, अब अब किसी ने मुझे कहा, सुनो सुनो नंदिनी सुनो, किसी ने मुझे कहा कि भाई ये एंगल कितना होगा। देखो जब भी आप एंगल निकालेंगे आप बॉन्ड और बॉन्ड के बीच का निकाल सकते हैं, लोन पेयर का नहीं निकाल सकते, क्योंकि लोन पेयर तो इलेक्ट्रॉन क्लाउड की तरह ही है ना, उसका एंगल नहीं निकाल सकते आप। बॉन्ड और बॉन्ड के बीच में आइडियली इनके बीच में एंगल होना चाहिए 120 का, क्योंकि यहाँ भी सभी में 120 का ही था, ये सारे एंगल 120 हैं, सारे बनाना जरूरी नहीं है, अंडरस्टूड है कि सभी 120 ही हैं, ठीक है। सुन लो, यहाँ पर जो एंगल होता है बेटा जी ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर जो एंगल होता है that is slightly less than 120 degree.
एंगल 120 डिग्री से छोटा होता है। सुन लो, लॉजिक सुनना, लॉजिक पकड़िएगा। देखो, मैंने कल वाले लेक्चर में कहा था कि इलेक्ट्रॉन पेयर की रिपल्शन का ऑर्डर क्या होता है? लोन पेयर लोन पेयर सबसे ज़्यादा, सुन लो, लोन पेयर लोन पेयर सबसे ज़्यादा, फिर लोन पेयर बॉन्ड पेयर, फिर बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर। अब मैं पहले बता दूँ आपको कि इस ऑर्डर का लॉजिक क्या है। देखो, आप जानते हैं एक जो लोन पेयर होता है, जैसे मान लो कोई भी आप एग्जांपल ले लो, HCl ही ले लो, मान लो एक लोन पेयर आपने बनाया, इसमें तीन लोन पेयर हैं, ये बॉन्ड पेयर है। तो जो बॉन्ड पेयर होगा ना, वो दो एटम्स उसको अट्रैक्ट कर रहे होंगे। एक बॉन्ड पेयर को दो एटम्स अट्रैक्ट कर रहे होते हैं तो उसका दायरा कम होता है, जबकि लोन पेयर को सिर्फ़ एक ही एटम अट्रैक्ट करता है, इसलिए लोन पेयर बड़े साइज़ का होता है। क्या आप मेरी बात समझ रहे हैं? लोन पेयर का जो साइज़ होता है that is bigger than bond pair. क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं? लोन पेयर का साइज़ जो है बॉन्ड पेयर से बड़ा होता है। तो अब ऐसे में सुनो, लोन पेयर का साइज़ बॉन्ड पेयर से बड़ा होता है, उसका रीजन है बेटा जी क्योंकि लोन पेयर को सिर्फ़ एक ही एटम अट्रैक्ट कर रहा होता है, बॉन्ड पेयर को दो कर रहे होते हैं। हाइड्रोजन ने भी अट्रैक्ट किया, क्लोरीन ने भी किया, यही मतलब है ना। समझ आ रही है आपको बात? सो, अगर लोन पेयर बड़े साइज़ का है, सो दो लोन पेयर एक दूसरे को सबसे ज़्यादा रिपेल करेंगे, करेंगे कि नहीं? बड़े बड़े साइज़ के दो होंगे तो रिपल्शन ज़्यादा होगी। और लोन पेयर और बॉन्ड पेयर दूसरे नंबर पे, और बॉन्ड पेयर और बॉन्ड पेयर तीसरे नंबर पे। सही बोला कि नहीं? सही बोला कि नहीं? अब आपके दिमाग में बात फिट हो गई कि दो बड़े बड़े लोन पेयर जो है एक दूसरे को ज़्यादा रिपेल करेंगे, जबकि एक लोन पेयर और एक बॉन्ड पेयर जो है कम करेंगे, और दो बॉन्ड पेयर जो है एक दूसरे को बहुत कम रिपेल करेंगे। रिपल्शन का ऑर्डर ये रहेगा। सही बात? तो इसका मतलब ये है बेटा जी कि इसमें और बॉन्ड पेयर में, लोन पेयर और बॉन्ड पेयर में रिपल्शन ज़्यादा होगी, यहाँ पर रिपल्शन ज़्यादा होगी, तो इधर से भी ज़्यादा होगी, इधर से भी, तो नेट क्या होगा, ये बॉन्ड जो है कम हो जाएगा। सही बात है कि नहीं? भाई जब आप एक लोन पेयर ऊपर रख दोगे तो वो इस बॉन्ड को धक्का मारेगा, इधर इधर वाली साइड से इसको धक्का मारेगा, तो ये बेचारे दोनों बॉन्ड जो है सिकुड़ जाएँगे, क्योंकि ये रिपल्शन बड़ी हैं इसकी आपस में रिपल्शन से। सही बात है? तो एंगल थोड़ा सा 120 से छोटा हो जाएगा। समझ आई बात के नहीं? सबको मेरी बात समझ में आई कि नहीं?
ठीक है, हो रही है ना वीएससीपीआर थ्योरी अप्लाई हो रही है, कृतिका को बिल्कुल क्लियर हो रहा है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, क्रिश को हो गया, अक्षित को हो गया, नाइस नाइस नाइस, विनिकता, आकर्षित, बहुत बढ़िया, ठीक है ना, हर्षदीप वेरी गुड, समझ में आ रही है आपको बात। चलिए आगे बढ़ते हैं, भूमि नाइस, भूमि अभी थोड़े टाइम में आई है, मानव जोत नाइस। चलिए आगे बढ़ते हैं। सो अब इसके एग्जाम्पल भी देख लिए जाएं। Example SO2, SCO2, sulphur dioxide, SCO2, SnCl2। मैंने कहा अभी एग्जाम्पल को आप ज्यादा वेटेज मत दो, वो बाद में आ जाने हैं सबको समझ। आप सिर्फ इन स्ट्रक्चर्स पे ध्यान दीजिए, दिस दिस, ठीक है। चलिए मिटा दूं मैं। यार एक बात बताओ, नहीं कुलमीत लेस देन 120 होगा, इतने फंडे को याद रख, अलग अलग मॉलिक्यूल में अलग अलग होगा। अभी बहुत जाना है भाई, अभी वीएससीपीआर थ्योरी इतनी छोटी नहीं है, बहुत मजा आने वाला है, अभी देखना आप, ठीक है ना, क्या क्या होता है, ठीक है। सो मतलब इतना कम भी नहीं होता, जैसे लगभग 119.5 होता है लगभग, ठीक है। अब सुनो, अब सुनो, अगर मैं आपसे ए बी फोर के बारे में पूछूं कि आपको क्या लगता है इस मॉलिक्यूल की स्ट्रक्चर क्या होनी चाहिए, तो किसी ने नोट्स के बारे में बात की, लेकिन मैं ए बी फोर के बारे में पूछ रहा हूं, आप जवाब भी दीजिए। एक मिनट, एक मिनट सर, जो आप नोट्स देते हो क्या ये मॉड्यूल में पूरे होते हैं? नहीं होते। मेरे नोट्स एकदम अलग होते हैं बेटा जी, जो आपको मॉड्यूल दिया होता है। मेरे नोट्स बिल्कुल अलग होते हैं जो आपको मॉड्यूल दिया होता है। आपको सिर्फ मेरे नोट्स रेफर करने हैं। मनप्रीत बहुत बढ़िया, तूने सही जवाब दे दिया, ठीक है। मैं बाकियों से पूछ रहा हूं कि ए बी फोर में अरेंजमेंट क्या एंगल होगा, एंगल क्या होगा? अक्षित ने 90 डिग्री कहा, सक्षम 90 डिग्री, रिदम चौधरी 90 डिग्री, संचित 90, कुलमीत 90, आकर्षित 90, 90 90। सब गलत है, सब गलत। सुन लीजिए, आप देख 90 में आप इमेजिन कर रहे हो, सुन लीजिए, 90 में आप ये इमेजिन कर रहे हो कि ए के अराउंड बी जो है ऐसे लगे, ए के अराउंड बी ऐसे लगे होंगे एक प्लेन में। अब, अब आपके पास मतलब सभी में 90 डिग्री का एंगल है, आप ये कह रहे हो सभी में 90 डिग्री का एंगल।
आपके पास जो भी, सुन लो, आपके पास जो भी आसपास चीजें हैं आप उनको यूज कर सकते हो। मैं यहाँ पे मार्कर यूज कर रहा हूँ और आप मेरी तरफ ध्यान दीजिए। अभी अभी मेरी तरफ आप ध्यान दीजिए। आप देखें यहाँ पर मैंने चार मार्कर पकड़ रखे हैं बेटा जी, और इन चारों मार्कर को आप ध्यान दीजिएगा। इन चारों मार्कर के बीच में आप देखिएगा एंगल जो है कितना है, नब्बे से ज्यादा है, है कि नहीं? देखो ये एंगल आपको नब्बे से ज्यादा लग रहा है कि नहीं? ये वाला एंगल ये नब्बे से ज्यादा है कि नहीं? है ना, नब्बे से ज्यादा। देखो थ्री डी अरेंजमेंट है बेटा जी, थ्री डी अरेंजमेंट। देखो थ्री डी पकड़ो सारे अपने हाथ में ऐसे, जो कुछ है, चम्मच कड़छी जिसके पास पास जो भी है, चार ऐसे पकड़ो। Every angle will be more than every, हर कोई एंगल जो है, हर कोई एंगल जो है that will be more than 90 degrees. देखो मेरे हाथ में है भाई, थ्री डी अरेंजमेंट हो गई ना ये। इस अरेंजमेंट को क्या बोलते हैं, क्या बोला जाता है इस अरेंजमेंट को? और थ्री डी नहीं, टेट्राहीड्रल। तो बात करते हैं कि बॉन्ड पेयर्स जो है चार हैं, लोन पेयर्स जो है जीरो हैं, स्टेरिक नंबर जो है चार हो गया। सो ऐसे में ए के अराउंड बी जो है कैसे लगेंगे, बोर्ड पे देखिए मैं बनाता जा रहा हूं, आप देखते जाइए। हाँ बिल्कुल सही है। सो ए बी, ये dotted line is inside the plane, board के अंदर की तरफ मानिए। ये जो वेज है इसको हम वेज बोलते हैं, वेज डैश रिप्रेजेंटेशन है ये। मतलब आप ये मानिए ये दोनों सॉलिड लाइनें बोर्ड के प्लेन में हैं, ये दो सॉलिड लाइनें जो है बोर्ड के प्लेन में हैं, ठीक है। It is out of plane of board, it is inside plane, and ये दोनों जो हैं इन प्लेन। समझ रहे हो? वेज डैश अरेंजमेंट और इनके बीच का एंगल 109 पॉइंट डिग्री टू एट मिनट्स, हम 109.5 डिग्रीज लिख सकते हैं, ठीक है। क्या आपको बेटा जी ये अरेंजमेंट समझ में आई?
समझ में आई? ठीक है। सो इस इस ज्योमेट्री का नाम है, इस ज्योमेट्री का नाम हुआ, अब ज्योमेट्री एंड शेप दोनों एक सी हो गई ना तो इसको बोलते हैं हम टेट्राहीड्रल और इसके examples C H four C C L four ठीक है? बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं बट हम जो है, जैसे अमोनियम हो गया, ठीक है? N H four positive S I C L four ये सारे इसके एग्जाम्पल्स बेटा जी समझ आ रही है आपको बात? बढ़िया से समझ में आ रही है? ठीक है। चलिए, अब आते हैं अगली structure A B three N तो इसमें बॉन्ड पेयर तीन, लोन पेयर एक, स्टेरिक नंबर एक प्लस तीन चार हो गया, ठीक है। अब ऐसे में सुनो, इसमें क्या है, देखो जब स्टेरिक नंबर चार है तो दोनों की ज्योमेट्री एक सी होनी है, लेकिन डिफरेंस किस बात का आएगा, ए के अराउंड ये बी इनसाइड द प्लेन है, एक बी आउटसाइड द ही प्लेन है ऐसे, और एक ऑन the plane ही है, लेकिन एक बॉन्ड की जगह एक लोन पेयर लग गया। देख रहे हो आप, समझ आ रही है बात? ऐसे तीन ट्राइपॉड स्टैंड की तरह ये ऐसे बेस है और लोन पेयर एक ऊपर है। तो इसकी जो ज्योमेट्री है, इसकी ज्योमेट्री है टेट्राहीड्रल टीएच, लेकिन इसकी जो शेप है that is trigonal pyramidal, मतलब ऐसा पिरामिड जिसका बेस ट्रायंगुलर है, है ना, पिरामिड की तरह ना है, जिसका बेस ट्रायंगुलर है, पिरामिड की तरह है ये, तो शेप is trigonal pyramidal, ठीक है। इसका बेस्ट एग्जांपल है अमोनिया, मतलब एन यहाँ पे, एच यहाँ पे, ठीक है ना। और इसका और एग्जांपल है जैसे पी एच थ्री और एक हाइड्रोनियम आयन, H three O positive. इसका जो एंगल है बेटा, ये जिस एंगल, ये एंगल भी अप्रोक्सीमेटली 107 डिग्री का होता है। जैसे अमोनिया में ये एंगल 107 डिग्री का है, एंगल भी घटेगा, बिल्कुल सही बात है। एंगल जो है 107 डिग्री के आसपास का है, आप देख रहे हो 109 से घट गया, क्योंकि इस लोन पेयर ने इन तीनों को रिपेल करके छोटा कर दिया। सही बात है, समझ आई बात? ठीक है। तो आप देख रहे हो कि हमारी जो वीएससीपीआर थ्योरी है वो कितने बढ़िया तरीके से काम कर रही है। नोट करते जाइए जल्दी जल्दी, ठीक है ना, हमें बहुत कुछ करना है अभी। नोट कर लिया बेटा जी? हाँ, ज्योमेट्री स्टेरिक नंबर पे डिपेंड करता है, स्टेरिक नंबर सेम है तो ज्योमेट्री सेम। इसी तरीके से आप देखें अगला example A B two L two. अब इसमें लोन पेयर्स दो हैं, बॉन्ड पेयर्स भी दो हैं, तो स्टेरिक नंबर हो गया जी दो प्लस दो that is चार, ठीक है। सो ऐसे में देखो इसका ध्यान रखिएगा, ए के अराउंड, अब बी, एक बी जैसे इधर लगा दिया, एक को आप आउटसाइड the plane ऐसे दिखा दो चाहे, ठीक है, और दो है लोन पेयर ऐसे, मतलब अरेंजमेंट टेट्राहेड्रल ही है, ज्योमेट्री is tetrahedral, लेकिन जो शेप है वो या तो बेंट कहो, एंगुलर कहो या वी शेप कहो, है ना। दो बॉन्ड्स दो लोन पेयर्स, और अब एंगल और भी कम हो जाएगा। ये एंगल जो है इनके बीच में, क्योंकि अब पता क्या है बेटा जी, ध्यान दीजिए, अब दो लोन पेयर्स हो गए, ये पहला केस है जहाँ पे दो लोन पेयर्स है। तो पहले सुन लो, और भी कम होगा, बिल्कुल सही बात, ठीक है ना, नकुल ने सही कहा कि लोन पेयर पहले लोन पेयर को रिपेल करेगा, वो दूर दूर जाएँगे, ये बोलेगा दूर जा, ये दूर जाएँगे, 109 से काफी दूर चले जाएँगे, ठीक है। और फिर ये लोन पेयर बोलेगा बॉन्ड को कि तू भी अंदर जा, इसको भी बोलेगा, तो अल्टीमेट जो असर होगा दो बॉन्ड्स पे पड़ेगा। जब दो बॉन्ड्स पे पड़ेगा, ये एंगल लगभग 104.5 डिग्रीज का होता है पानी में। तो इसका अच्छा एग्जांपल है वाटर H2O ठीक है? H2O है H2S है Cl2O है, ठीक है? So water is the example of this. Someone was saying कि सर वाटर AB2 में AB2 नहीं है वाटर AB2 L2 type का है। सुनते जाइए बस। समझ आ गई बात? सबको मेरी बात समझ में आ गई? बहुत बढ़िया। अब बढ़ते हैं अगले एग्जाम्पल की तरफ, that is A B five, steric number पाँच पे आ गए हम, यहाँ तक चार थे। अब लोन पेयर यहाँ पर जीरो है, बॉन्ड पेयर यहाँ पर पाँच हैं और स्टेरिक नंबर जो है हो गया पाँच प्लस जीरो पाँच, ठीक है। इसकी शेप मैं आपसे नहीं पूछ रहा हूँ, आप सिर्फ बोर्ड पे ध्यान दीजिए, ठीक है। इसकी शेप कैसे होनी है मैं ट्राई कर रहा हूँ कि आपको पूरी तरह से समझा दूँ। पहले तो आप तीन बॉन्ड्स ऐसे मानिए, ट्राइगोनल प्लेनर, ये इमेजिन हुआ कि ए सेंटर में है और तीनों बी एक प्लेन में है। नहीं नहीं नहीं, फिर से फिर से बोलो एक minute, someone was saying A B three L की, एक minute, A B three L की एग्जाम्पल क्या है? ए बी थ्री अमोनिया वोनिया तो एग्जाम्पल बताई मैंने। ए बी थ्री एल की फिर से नोट कर ले, ammonia P H three H three O positive, N H three P H three H three O positive. सुनो अब ए बी थ्री ये ट्राइगोनल प्लेनर मान लो, तीनों बी एक ही प्लेन में 120 डिग्री के एंगल है। और अब इसके बाद बेटा जी एक बी आप नीचे की तरफ लगाओ और एक बी जो है आप ऊपर की तरफ लगाओ, ठीक है। इस ज्योमेट्री को हम बोलते हैं ट्राइगोनल बाईपिरामिडल, ट्राइगोनल बाईपिरामिडल मतलब T B P, trigonal bipyramidal बोलते हैं इस, इस ज्योमेट्री को। ट्राइगोनल बाईपिरामिडल क्यों बोलते हैं? अगर आप देखो इसको हटा दो तो ये पिरामिड बन जाएगा, इसको इससे जोड़ो, इसको इससे जोड़ो, इससे एक पिरामिड ऊपर की तरफ बनेगा और एक नीचे की तरफ बन जाएगा, है ना।
तो इसलिए ट्राइगोनल बाई पिरामिड, एक पिरामिड ऊपर की तरफ़, एक जो है पिरामिड नीचे की तरफ़। सही बोला बेटा जी? इसलिए ट्राइगोनल बाई पिरामिडल, ठीक है। अच्छा, ये एंगल जो है इसके, ये वाले एंगल्स 120 डिग्रीज के हैं और ये वाला एंगल जो है 90 डिग्री का है। क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है? ठीक है। और सुनो, ये जो ऊपर नीचे वाले बॉन्ड्स होते हैं, ये जो बॉन्ड्स हैं, इनको हम बोलते हैं एक्सियल बॉन्ड्स। और ये जो एक प्लेन में तीन बॉन्ड्स हैं, इनको बोलते हैं इक्विटोरियल बॉन्ड्स। तो ये दो हो गए एक्सियल और ये तीन हो गए इक्विटोरियल। सही बात है। और यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि बॉन्ड लेंथ जो है वो एक्सियल बॉन्ड की ज़्यादा होती है bond length of equatorial bond. ये खास तौर पे ध्यान देने वाली बात है। इसका रीजन जो है मैं लेटर ऑन बताऊँगा, इसका रीजन मैं लेटर ऑन बताऊँगा जब हाइब्रिडाइजेशन करवाऊँगा आपको। अभी आप सिर्फ़ नोट रखिए कि एक्सियल जो है लंबे बॉन्ड होते हैं इक्विटोरियल से। रिपीट कर दिया आर्यन मैंने मैंने कहा कि जो एक्सियल होते हैं बॉन्ड्स, उनकी बॉन्ड लेंथ लंबी होती है इक्विटोरियल से। मैंने दिखाई भी है, ये लंबी दिखाई है ताकि आपके दिमाग में रहे, ठीक है। और इसके एग्जाम्पल हैं जी, जैसे PCl5, ठीक है, PF5 and then SbF5। क्या आपको मेरी बात समझ में आ गई? जब इसमें ज्योमेट्री एंड शेप एक ही है, जब लोन पेयर कोई ना हो तो shape and geometry are same, जब लोन पेयर कोई नहीं हो तो shape and geometry are same. आगे बढ़े।
Next, next is A B four L one. A B four L one में लोन पेयर एक, बॉन्ड पेयर चार, स्टेरिक नंबर एक प्लस चार पांच, ठीक है। अब ए के साथ सुन लो, देखो यहाँ पे ए के साथ बी कैसे लगे होंगे, B B B B and there is one lone pair. So अभी इसकी जो ज्योमेट्री है वो तो रहेगी सॉरी ट्राइगोनल बाइपिरामिडल, ठीक है, लेकिन जो शेप है इसकी शेप जो है हम कहेंगे सीसॉ स्ट्रक्चर। सीसॉ बोलेंगे इसको कि नहीं, या तो के शेप या तो पाई शेप, मतलब के ऐसे या तो पाई, भाई पाई ये ऐसे हो गया, ये वर्टिकल लाइन है ना। तो मतलब मेन सीसॉ स्ट्रक्चर बोलते हैं, मेन सीसॉ स्ट्रक्चर बोलते हैं। और इसका एग्जाम्पल है बढ़िया एस एफ फोर। समझ आ रही है बेटा जी आपको बात? मुझे लगता है अब दिमाग में बैठने लग गई बात, नहीं अब दिमाग में बैठ, बिल्कुल भूमि बहुत बढ़िया, thank you, भूमि को क्रिस्टल क्लियर हो गई बात, ठीक है ना, कि भाई किस तरीके से ये काम कर रही है थ्योरी। सो अब ये भी अंडरस्टूड, ये 120 से छोटा एंगल होगा, ठीक है ना। So we are getting the logic, ठीक है। तो देखो मॉलिक्यूल्स जो है, हमने पढ़ा था ना कि कोवलेंट बॉन्ड्स आर डायरेक्शनल, तो ये डायरेक्शन देखो आ रही है, शेप्स अलग-अलग आ रही है, ठीक है, सुनते जाइए। अब दूसरी बात, A B two L two या A B three L two, sorry A B three L two में लोन पेयर दो, बॉन्ड पेयर तीन, स्टेरिक नंबर दो प्लस तीन पांच। सो ऐसे में ए के अराउंड B B and B और साथ में दो लोन पेयर, ठीक है। ये बहुत खास तौर पे याद रखने वाली शेप्स हैं ये दोनों, ठीक है। ये अपने नीट और जेई दोनों के लिए खास तौर पे याद रखने वाली है, इनका जिक्र आएगा आगे, मैं आपसे पूछूँगा इनके बारे में, ठीक है। सो इनकी जो ज्योमेट्री है, इनकी ज्योमेट्री है जी ट्राइगोनल बाई पिरामिडल ही, क्योंकि पाँच वाला ही है ये, और इसकी जो शेप है वो है टी शेप, है ना, टी जैसी, ये ऐसे ऐसे टी है, ठीक है, तो टी शेप है, ठीक है। और इसका एग्जाम्पल एक बहुत बढ़िया है सी एल एफ थ्री। ये एग्जाम्पल आपको याद रखने हैं इन दोनों के तो खास तौर पे, ठीक है ना, इनकी तो शेप भूलनी नहीं चाहिए जो है, ठीक है। ये तो आप मान के चलिए I C L three, X C O F two, ये तो मैंने आपके सीनियर्स को आज ही कराई, X C O F two की शेप जो है ट्वेल्थ वालों को आज ही कराई है, क्योंकि उनमें हम नोबल गैसेस कर रहे थे, inert gases, P block elements है उनमें, सो उसमें ये शेप मैंने आज ही कराई है, ठीक है, एक्स, लेकिन आपको सिर्फ ये मानना है ये सी एल है और ये तीन फ्लोरीन है, सी एल एफ थ्री की ऐसे होगी, टी शेप होगी। समझ आ गई बात? आगे बढ़े, बस एक एग्जाम्पल काफी है। एस एफ फोर आपने और लिखना है, एस सी एफ फोर लिख लो, selenium fluoride, S C F four selenium fluoride, वो भी इसी शेप का होगा, ठीक है। सुनते जाएँ अब, अब अगली शेप, अगली शेप भी काम की, ठीक है, that is A B three L two. देखो कितनी वैरायटी हो गई मॉलिक्यूल्स की। नहीं, अब, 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 अब उल्टा, A B two L three, A B three L two तो हमने कर लिए, सो लोन पेयर्स तीन, बॉन्ड पेयर्स दो, स्टेरिक नंबर दो प्लस तीन पांच। देखो, सो ऐसे में ए के अराउंड बी, ऐसे जुड़े होंगे, लोन पेयर्स इधर ही होंगे। लोन पेयर हमेशा इक्विटोरियल पोजीशन पे ही होते हैं। आप तीन एग्जांपल देख लीजिए, इससे पहला, उससे पहला, लोन पेयर कभी एक्सियल पोजीशन पे नहीं जा रहे, आप देख रहे होंगे ना, वो मतलब ए बी फोर एल में गए, ना ही A B three L two में गए, ना ही A B two L three में गए। तो इसका मतलब आप लिख सकते हो कि lone pair prefers equatorial position, ठीक है। तो अगर पॉसिबल हो तो वो इक्वेटोरियल पे ही जाता है। क्यों? आगे एक रूल आएगा, बेंट्स रूल, उसकी बात मैं लेटर ऑन करूँगा, लेकिन फिलहाल अपने दिमाग में रखिए। अच्छा, अब इसमें क्या कहें, ज्योमेट्री, ज्योमेट्री की जहाँ तक बात है क्या होगा, geometry will be trigonal bipyramidal. Shape, आप सिर्फ बॉन्ड बॉन्ड को अगर आप देखें तो शेप is linear, सही बात है। और इसका जो एक एग्जाम्पल जो सबसे बढ़िया है, that is I three one negative, I three one negative और आई सी एल टू नेगेटिव, ठीक है, and then X C F two भी है। एक्स सी एफ टू को भी आज ही डील किया हमने क्योंकि ये भी नोबल गैसेस वाला ही है, तो इसलिए इन एग्जाम्पल्स को आप जो है ध्यान में रखिएगा। ये हम फिर से दोबारा करेंगे। अभी तो बेटा जी देखो सुन लो, अभी तो हम ये कर रहे हैं, अभी हम एक तरह से रट रहे हैं, हम सिर्फ लॉजिक ए बी इस डायग्राम का लॉजिक हम ये कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन एग्जाम्पल्स का लॉजिक अभी हमारे पास कोई नहीं है। तो जितने एग्जाम्पल्स हैं हम एक एक की बात करेंगे, इसी टॉपिक में करेंगे, आगे करेंगे, क्योंकि हम सिर्फ एक थ्योरी को पढ़ रहे हैं। उस थ्योरी ने सिर्फ छोटी सी बात कही थी कि सुनो, उस थ्योरी ने सिर्फ ये कहा था कि लोन पेयर और बॉन्ड पेयर अपने आप को ऐसे अलाइन करते हैं कि उनके बीच में रिपल्शन मिनिमम हो जाए। तो इसलिए हम, हमारी थ्योरी जो है यहाँ पे चल रही है, एग्जाम्पल्स हमने लिख लिए, एक्सप्लेन में उनको आगे करूँगा। Is it okay? क्योंकि अगली थ्योरी और ज्यादा बात बताएगी। ये तो सबसे पहली थ्योरी की ना हमने, ठीक है। तो ये सिर्फ जो है शेप के बारे में जनरल इंफॉर्मेशन दे रही है, बिल्कुल बढ़िया। चलिए, सो अब आगे बात कर रहे हैं ए बी सिक्स की। सो इसमें बॉन्ड पेयर है छह, लोन पेयर है जीरो, सो ऐसे में स्टेरिक नंबर जो है आ गया छह। सुन लीजिए, सो ऐसे में ए के अराउंड आप ध्यान दीजिएगा इस शेप को, ये सभी बॉन्ड्स के बीच में एंगल जो है 90 डिग्री का है। ये देखो, इसमें जो ज्योमेट्री है उसको बोलते हैं हम ऑक्टाहेड्रल या स्क्वायर बाई पिरामिडल, ठीक है। और शेप भी सेम होगी क्योंकि लोन पेयर कोई नहीं है, ठीक है। और इसका एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल है मेन एस एफ सिक्स, ठीक है, T E C L six, X C O two F four, X C O two F four, ठीक है। ऑक्टाहेड्रल, कई लोगों को ऑक्टाहेड्रल टर्म में प्रॉब्लम हो सकती है। देखो ऑक्टाहेड्रल पता है कैसे होता है, ऑक्टाहेड्रल क्यों बोलते हैं इसको? देखो अगर आप एक स्क्वायर इमेजिन करें और फिर उसको एक टॉप से ऐसे जोड़ दें, ये देखो, सो ये क्या बन गया, एक स्क्वायर पिरामिड बन गया, है ना, पिरामिड बन गया। और ट्रायंगल देखो आप, एक दो बैक वाला तीन एंड चार, चार ट्रायंगल ऊपर हैं, ऐसे ही चार ट्रायंगल जो है नीचे बनेंगे ऐसे ही। सो इसलिए अगर आप इसके ट्रायंगल्स का नंबर देखो, जो फेस बोलते हैं हम इसको, जैसे ये एक फेस है, तो इन ट्रायंगल जो है, ये ऐसे ट्रायंगल जो है कितने, आठ है, तो इसलिए ऑक्टाहेड्रन बोलते हैं। ऐसे ट्रायंगल जो octa, it is actually octahedral shape, ठीक है। तो इसमें भी अगर हम इनको जोड़ दें ना, तो ऐसे जो है ऑक्टाहेड्रल बन जाएगा, ठीक है। अदरवाइज तो इसके कॉर्नर तो आप देख ही रहे हैं, छह हैं, तो छह से ऑक्टाहेड्रल नहीं है, ये डायमंड शेप टाइप जो स्ट्रक्चर आ रही है उसकी वजह से ऑक्टाहेड्रल। समझ आई मेरी बात? बढ़िया से समझ में आ गई? क्या बात है, क्या बात है यार, जबरदस्त, नाइस, खुश कर देते हो आप लोग। चलो आगे बढ़ते हैं।
अब देखो, एकदम से मक्खन की तरह समझ में आ रहा है सब, नए बच्चों को भी समझ में आ रहा है, ठीक है। भाई पुराना कुछ रिलेशन ही नहीं है ना, पुरानी बात का कोई रिलेशन ही नहीं है, ठीक है। सो इसलिए एकदम आराम से सबको जो है समझ आता जा रहा है। ये जो एग्जाम्पल है नए वाले, ये मत सोचे कि उनको टफ हो रहा है, ये सबको टफ है। ओ बस चिंता मत कर मानव जोत, तू यार हर चीज में थक जाता है मानव, ठीक है। मांडा जू तक तेरे से साइकिल नहीं चढ़ाई जाती, ठीक है, और थोड़ा सा पढ़ा लो तो तू जो है, ठीक है। चलो ए बी फाइव एल, अब लोन पेयर एक, बॉन्ड पेयर पाँच, स्टेरिक नंबर एक प्लस पाँच छ। अब इसमें देखो ए के अराउंड बी बी ऐसे जुड़े होंगे and there is lone pair ऐसे, ठीक है। मतलब एक बॉन्ड को हटा के लोन पेयर बना दीजिए, बस ये आ गई शेप, ठीक है। सो इसमें जो ज्योमेट्री है, ज्योमेट्री तो कितनी क्या आ गई, ज्योमेट्री आ गई हमारी ऑक्टाहेड्रल, लेकिन जो शेप है, शेप इसकी आएगी स्क्वायर पिरामिड, ठीक है। और एग्जाम्पल XCOF4, ठीक है, ICl5, BrF5, बस ज्यादा नहीं बचते मानव, चिंता मत कर तू। Next is AB4L2। अब AB4L2 में लोन पेयर दो, बॉन्ड पेयर चार, स्टेरिक नंबर छह। अब देखो ए के अराउंड बी ऐसे लगे हैं, और लोन पेयर दो बॉन्ड्स की जगह लोन पेयर लग गए। लेकिन इसमें भी ध्यान देना है। ध्यान देने वाली बात हर कहीं है। देखो लोन पेयर इधर लगे। भाई नहीं तो ऐसे भी हो सकता था, एक लोन पेयर इधर लग जाए, एक इधर लग जाए, नहीं। क्योंकि आपको पता है lone pair lone pair repulsion maximum होती है तो वो 180 पे ही रहेंगे। मतलब ये नहीं हो सकता कि लोन पेयर एक दूसरे के 90 पे आ जाए। समझ रहे हैं बात? Lone pair lone pair repulsion maximum है तो जब भी लोन पेयर ट्राई करेंगे, जो मैक्सिमम एंगल अवेलेबल होगा उस पे जाएँगे। ठीक है बात? इसमें मैक्सिमम एंगल 180 का अवेलेबल है तो एक दूसरे के उल्टे। ठीक है? सो अगेन यहाँ पर ज्योमेट्री जो है, क्या है? ऑक्टाहेड्रल है एंड यहाँ पर शेप को क्या बोलेंगे हम? स्क्वायर प्लेनर बोलेंगे। ठीक है? और इसके एग्जाम्पल XeF4 तो इसका एग्जाम्पल है ही, ठीक है? एंड then इसके example ICl4 negative TeCl4 two negative SbCl4 three negative. Examples को आप जस्ट नोट डाउन कर लीजिए, बात खत्म, ठीक है? एंड कर दिया नोट, ठीक है ठीक है। मैंने वो नहीं पढ़ा जो है, कुछ ही नहीं लिखा था, लेकिन कोई बात नहीं। अब next is A B seven बस ये लास्ट है। सात स्टेरिक नंबर वाला लास्ट है बस। तो दो तीन एग्जाम्पल्स और हैं, चिंता मत कीजिए। सो लोन पेयर तो यहाँ पे ज़ीरो है एंड बॉन्ड पेयर हो गए हमारे पास सात तो स्टेरिक नंबर हो गया जी सात। तो ऐसे में सात में ए के अराउंड सुन लो कैसे लगे होंगे। जैसे there is B there is B there is B B B ये सारे जो है पेंटागन की तरह हैं, सुन लो। और उसके बाद दो बी वर्टिकल ठीक है, ऐसे। इनके बीच में एंगल 72 डिग्रीज का है, इनके बीच में 90 पेंटागोनल बाई पिरामिडल मतलब पाँच एक प्लेन में है, ऐसे पाँच एक प्लेन में है, फिर सेंटर से एक ऊपर, एक नीचे, ठीक है। सो इसलिए इसकी जो ज्योमेट्री है that is pentagonal बाई पिरामिडल शेप भी वही है, ठीक है। और इसका एग्जाम्पल जो है I F seven इसका बहुत बढ़िया एग्जाम्पल है, ठीक है। I F seven जो है, ठीक है। समझ आ रही है बात? कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है कि नहीं सभी को? कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है? हाँ बढ़िया यार, नोट कर लीजिए, आराम से नोट कीजिए। सर मैं ऐसे ही पूछ रहा था, ओके चलो बहुत बढ़िया, नाइस नाइस। तो दुनिया में जितने भी मॉलिक्यूल्स एग्जिस्ट करते हैं, एक्सियल पोजीशन होगी ये। लेकिन सुनो, सुन लो सुन लो सुन लो एक मिनट। हाँ, किसी ने पॉइंट किया कि ये एक्सियल है और हमने लिखाया था इक्वेटोरियल ही करते हैं। सुन लो बेटा जी, जो एक्सियल और इक्वेटोरियल वर्ड है ना, वो स्टेरिक नंबर पाँच वाले के लिए एप्लीकेबल। जितने भी स्टेरिक नंबर पाँच वाले एग्जाम्पल, इसमें पता क्या है, इसमें चाहे आप ऐसे रखें, चाहे ऐसे रखें, चाहे ऐसे रखें, एंगल सभी में बराबर ही आना। तो एक्सियल जो इक्वेटोरियल जो वर्ड्स का नाम है ना, वो स्टेरिक नंबर पाँच तक के लिए, जहाँ पे ज्योमेट्री ट्राइगोनल बाई पिरामिडल है, वहीं के लिए वो कॉन्सेप्ट है। हाँ, एंगल में इसमें एंगल नब्बे डिग्री के ही होंगे, क्योंकि जितना ये नीचे से ऊपर को रिपेल करेगा उतना ऊपर से नीचे को रिपेल कर देगा, तो एंगल सभी में नब्बे के रहेंगे। इसमें थोड़ा सा नब्बे से कम हो जाएगा, क्योंकि नीचे वाला लोन पेयर जो ऊपर वालों को रिपेल करेगा, ठीक है, बेस ऐसे ना हो कि थोड़ा सा ऊपर को उठा हुआ होगा, है ना, ये बॉन्ड्स थोड़े थोड़े ऊपर को उठ जाएँगे, मामूली मामूली, एक एक डिग्री कर दीजिए कम, ठीक है, नब्बे की अगर ऊपर की तरफ एटी नाइन डिग्री ऐसे बस, है ना। समझ आ रही है बात? नोट कर लिया आपने? चलिए, कृतिका ने नोट कर लिया, आगे बढ़ते हैं बस। अब सुने नेक्स्ट थिंग। सो अगला एग्जांपल है A B six L one, A B six L one, तो लोन पेयर एक, बॉन्ड पेयर छ, स्टेरिक नंबर एक प्लस छ सात। तो इसमें जो ज्योमेट्री होगी बड़ी स्पेशल तरह की होती है। ए एस एच ई याद रख लीजिएगा, बी, और यहाँ पर एक बी है और यहाँ पर एक लोन पेयर ऐसे, ठीक है। सो आप देखें यहाँ पर इसकी जो शेप है, इसकी जो ज्योमेट्री है, that is pentagonal bipyramidal, but इसकी जो शेप है उसको बोलते हैं हम डिस्टॉर्टेड ऑक्टाहेड्रल, ठीक है। और इसके जो एग्जाम्पल हैं XeF6, आज ये आपके सीनियर्स को कराया है, XeF6 and ICl6 negative, ICl6 negative, ठीक है। और बस लास्ट में ये, ये आप ये मानिए ये चार एक प्लेन में है, ये ऊपर जो एक बॉन्ड था उसकी जगह लोन पेयर और बॉन्ड पेयर दोनों इकट्ठे हैं। शेप समझ नहीं आई। देखो इस शेप को जो है ना, इस शेप को मतलब ऑक्टाहेड्रल, ऑक्टाहेड्रल कैसे होता? अगर बी सीधा होता बिल्कुल तो ऑक्टाहेड्रल होता, चार एक प्लेन में एक नीचे के ऊपर। अब बी टेढ़ा हो गया तो क्या हो गया? डिस्टॉर्टेड ऑक्टाहेड्रल। समझ आई बात? लोन पेयर ने बी को थोड़ा टेढ़ा कर दिया, ठीक है। सो ऑक्टाहेड्रल की जगह डिस्टॉर्टेड ऑक्टाहेड्रल हो गया, ऑक्टाहेड्रल डिस्टॉर्ट हो गया, ठीक है। अच्छा, and the next is A B five L two. So lone pairs दो, बॉन्ड पेयर्स पाँच, स्टेरिक नंबर दो प्लस पाँच सात। तो ऐसे में इसमें आप देखिएगा ए के अराउंड, मतलब पाँच तो एक ही प्लेन में है, आप सुनिए, पेंटागन, और साथ में दो लोन पेयर, एक ऊपर एक नीचे लोन पेयर, ठीक है। सो इसलिए it is, इसकी ज्योमेट्री तो जो है that is pentagonal bipyramidal, but जो शेप है that is pentagonal planar, ठीक है। सो एग्जाम्पल XeF5 negative.
कुलमीत खत्म, आज का लेक्चर खत्म, ठीक है। अगेन लोन पेयर 180 डिग्री पे है, ठीक है। तो दुनिया में जितनी शेप्स एग्जिस्ट करती हैं वो हमने सारी कर ली। इसमें नहीं होगा, इसमें एंगल जो है बेटा, इसमें जो एंगल है ना वो लगभग 90 डिग्री के आसपास का है, क्योंकि ऑक्टाहेड्रल है तो काफी डिफरेंस आया है, ठीक है। ये तो शेप ही अलग हो गई, ठीक है। हाँ, इसमें 72 ही होगा, क्योंकि जितनी नीचे से रिपल्शन है उतनी ऊपर से ही, ऊपर नीचे बराबर, तो इसलिए इसमें एंगल 72 ही है, ठीक है। तो ये हो गया अपनी वीएससीपीआर थ्योरी का एक यूज, ठीक है। आपने देख लिया कि नहीं यार, बंदे ने थ्योरी दी है कि भी हाँ ऐसे ही हो रहा है, लोन पेयर्स और बॉन्ड पेयर्स ऐसे ही एक दूसरे के रिपल्शंस करते हैं। अभी बहुत कुछ करना है इसमें, ठीक है, बहुत कुछ करना है, ठीक है। बहुत इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट आने वाले हैं आगे, ठीक है। सो अगर सुन लीजिए आप मेरी बात, मैंने एक ऑक्सीडेशन नंबर्स वाला लेक्चर लिया था, सुन लो, ऑक्सीडेशन नंबर वाला, हाँ थ्योरी बहुत खतरनाक है, अभी आगे आनी है थ्योरी तो। मैंने आपको ऑक्सीडेशन नंबर्स निकालना सिखा दिया है ना। ये कौन सा लेक्चर था याद है किसी को? मोल कॉन्सेप्ट का कौन सा लेक्चर था ये? मोल कॉन्सेप्ट नंबर क्या था? ऑक्सीडेशन नंबर जिसमें निकालना सिखाया था, सात या आठ था, कुलमीत कह रहा है सात, सेवंथ या एट्थ लेक्चर था। सुन लो, कृतिका कह रही है लेक्चर टेंथ था, एक बार पक्का बताओ। सुन लीजिए, जो बच्चे नए आए हैं उनके लिए मैं कह रहा हूं कि अगला, अगली क्लास लगाने से पहले lecture ninth and tenth mole concept का सुन लीजिए, मोल कॉन्सेप्ट का लेक्चर नाइन्थ और टेंथ जो है वो पढ़ लें। मैं ट्राई करूंगा कि मैं अपलोड कर दूं, आपके ग्रुप में डाल दूं, ठीक है। आप ऑक्सीडेशन नंबर निकालना सीख जाइएगा, क्योंकि हाइब्रिडाइजेशन करेंगे हम, एक तरीका ऑक्सीडेशन नंबर से निकालने का भी है, ठीक है। तो इसलिए जो है अदरवाइज आ तो जाएगी आपको, लेकिन जो है फिर उस तरीके से भी निकाल लेंगे हम। तो चलिए मैं ट्राई करूंगा, आपने मेरे को मैसेज कर देना कि सर अपलोड कर दीजिए, ठीक है, आपके ग्रुप में फॉरवर्ड कर दीजिए, तो मैं उसको फॉरवर्ड भी कर दूंगा। डन।
ठीक है? सो आप अगली क्लास से पहले जो है उसको पढ़ लेना ताकि जो आपको ऑक्सीडेशन नंबर निकालना सीख जाए, ठीक है? चलिए, सो आज के लिए इतना ही। आई होप आपने एंजॉय किया होगा, आपको बढ़िया लगी होगी ये थ्योरी, है ना? मोदक, ठीक है, मजा आ गया, नकुल को मजा आ गया, बहुत बढ़िया। और किसी ने कहा, ठीक है ठीक है, एक मिनट एक मिनट, मुझे क्या लिखा, sir I was watching previous, you have taken my name but sorry sir I had not answer due to wifi issue. Okay, Krishna ने जवाब नहीं दिया था, कोई बात नहीं, चलो मजा आ गया। चलिए ओके, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, bye bye, take care, thank you.